कलास कमबाइन हार्वेश्टर इस मशीन को कलास कमपनी ने डिजाइन किया है इसको कलास क्रोब टाइगर हार्वेश्टर भी कहा जाता है इस कमबाइन हार्वेश्टर को पंजाब में बहुत ज्यादा देखा जाता है अगर आप इस मशीन को खरीदते हैं तो धान कटाई के टाइम आपको बहुत अच्छी खासी रकम कमाने का मौका मिल सकता है क्यूंकि वेस्ट यूपी बिहार मद्या परदेश और हरियानम ये हार्वेस्टर बहुत कम है इसलिए आप इस मशीन को खरीद कर अच्छा कारोबार कर सकते हैं वेसे तो ये एक जर्मन टेकनिक है और आज भी इसके पार्ट्स बाहर से याते हैं लेकिन एसेंबल इसको भारत में किया जाता है और आपने देखा होगा वेस्ट यूपी और हरियानमे धान कटाई के टाइम पंजाबी लोग इस मशीन को लेकर आते हैं यूपी बिहार में जब बारिश होती है तो जहाँ किसान गेहों को ऐसे ही छोड़ देते हैं सूखने के बाद काटते हैं लेकिन इस मशीन का कमाल ये है कि ये गीले धान को भी आराम से काट लेती है जहां पहले किसान बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे हातों से गयों काट कर इखटा करते थे और फिर मशीन में डालते थे और छोटे से खेत को काटने के लिए के दिन लग जाते थे लेकिन ये कुछ गंटों में बहुत बड़े एरिये में खड़े धान को काटने के साथ बराबर में चल रहे ट्रेक्टर की ट्राली में धान को डालती रहती है अगर हम इसके इंजन की बात करें तो इसमें टाटा कमपनी का इंजन लगाया गया है जो BS2 इंजन है फ्यूल टेंक की बात करें तो इसमें 100 लिटर का फ्यूल टेंक है और अगर हम पूरे मशीन के वजन की बात करें तो इसमें तकरीबन 4,270 किलो वजन होता है इस हारवेश्टर की लंबाई 5,855 mm है और उंचाई 2,905 mm है और चोड़ाई 2,620 mm है अगर इसको खरीदने की बात करें तो चंडिगर अमबाला के बाद अब ये भारत के कुछ बड़े शेहरों में भी आसानी से मिल जाती है और अगर इसकी कीमत की बात करें तो ये 25 से 30 लाक रुपे में मिलती है तो कैसी लगे आपको जानकरी प्लीज एक कमेंट कीजे वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे थैंक यू